Beautiful ring ceremony tray with garima jain, it's my creativity. इसको बनाना बहुत सिंपल है। आज मैं रेडीमेड मटेरियल से इसको बनाने जा रही हूँ। तो सबसे पहले हम एक इस तरह से ट्रे ले लेंगे। ये मेटल से बनी हुई है। इसमें हमने ये कैप का यूज़ किया है। ये कैप क्राफ्ट मार्केट में बहुत इजीली आपको मिल जाएंगे। और इसको हम इस ट्रे में स्टिक करेंगे फेवी बॉन्ड की हेल्प से या फिर ग्लू गन की हेल्प से। फेवी बॉन्ड मैं इसलिए यूज़ करती हूँ कि ये बहुत अच्छा चिपकाती है और बहुत इंस्टेंट चिपकाती है। ये बिल्कुल ग्लू गन की जगह पे हम इसका यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह के मैंने दो कोन लिए हैं और इन दोनों कोन को मैं फेवी बॉन्ड की हेल्प से दोनों साइड में चिपका दूँगी। ये देखिए कुछ इस तरह से मैंने इनको चिपका दिया है। अब हम यहाँ पे दो पपेट्स ले लेंगे। ये भी मार्केट में बहुत ही इजीली क्राफ्ट मार्केट में या क्राफ्ट शॉप पे बहुत आराम से आपको मिल जाएंगे। इनको हम इसके ऊपर चिपका देंगे। ये देखिए, ये हमारी पपेट बन के तैयार है। और एक को हम यहाँ इस तरह से चिपका देंगे। ये हमारा पपेट का पेयर बन के तैयार है। ये पपेट चिपकाने के बाद में ये ट्रे कुछ इस तरह से दिखेगी। अब हमने यहाँ पे एक ये फोम का, सॉरी थर्माकोल का पाइप लिया है। ये पाइप भी आपको क्राफ्ट मार्केट में बहुत इजीली मिल जाएगा। इससे हम इसमें एक आर्च बनाएंगे। तो मैंने यहाँ पे ये कट लगा दिए हैं दोनों साइड में, ताकि इस ट्रे के साथ में हम इसको अच्छी तरह से जॉइन कर सकें। तो पहले मैंने इसमें कट लगा दिए हैं और फिर फेवी बॉन्ड की हेल्प से इसमें ये पूरा जो साटन का रिबन रहता है या फिर गोटा पट्टी, आपके पास जो कुछ भी हो, आप उसे अच्छी तरह से स्टिक कर सकते हैं इसमें। तो इसको राउंड राउंड करते हुए मैं इसके ऊपर पूरा ये गोटा लगा दूंगी अच्छे से। और थोड़ा थोड़ा बीच बीच में फेवी बॉन्ड भी आप लगाते जाएं ताकि ये फिनिशिंग के साथ में टच हो जाए, वरना ये थोड़ा थोड़ा फिसल के और गैप क्रिएट कर लेता है। तो आप फेवी बॉन्ड लगाते जाएं और इसको पूरा फिल कर दें गोटे के साथ। ये देखिए मैंने इसको पूरी तरह से फिल कर दिया है और ये गोटा लगने के बाद में कुछ इस तरह से दिखाई देगा आपको। ये अब मैंने इसके दोनों साइड कॉर्नर्स में जहाँ पे मैंने कट लगाया था वहाँ पे बहुत अच्छे तरह से फेवी बॉन्ड भर दिया है। और यहाँ पे मैंने ये कट लगाए थे उस जगह पे इसको प्लेट में अच्छी तरह से चिपका दिया है। ये देखिए ये इसका आर्च बन के तैयार हो गया है। और वैसे तो फेवी बॉन्ड के साथ में ग्लू गन की ज़रूरत नहीं पड़ती है, लेकिन मैंने वो गर्म थी तो मैंने सोचा कि लगा दूँ थोड़ा सा, तो और भी इंस्टेंट और पक्का काम हो जाएगा।
ये आर्च और अपनी डॉल बन के तैयार है। अब हम इसको डेकोरेट करेंगे। तो डेकोरेट करने के लिए तो मैंने यहाँ पे ये दो टोकरी ले ली हैं, ये भी मेटल से बनी हुई हैं। तो इन टोकरियों को हम ग्लू गन की हेल्प से बहुत अच्छे से स्टिक कर देंगे। तो ऐसे स्टिक करना है जैसे इसको ऐसा लगे कि इस पपेट्स ने इस टोकरी को पकड़े हुए है। और यहाँ पे हम ये वॉल चैन है जो कि मोती की चैन, स्टोन चेन, जो भी आपके पास अवेलेबल हो आप वो यहाँ पे स्टिक कर दें डेकोरेशन के लिए। ये देखिए, पहले मैंने टैप की हेल्प से स्टिक कर दी है। आप चाहें तो इनको वो मोती वाली जो सुई आती हैं वो भी यूज़ कर सकते हैं, उनकी हेल्प से भी स्टिक कर सकते हैं। मैंने टैप की हेल्प से स्टिक कर दिया है। और यहाँ पे मैंने दो चैन का यूज़ किया है, थोड़ा सा और डिज़ाइन क्रिएट करने के लिए मैंने इस तरह से डिज़ाइन बना दी है। अब मैं यहाँ पे थोड़ा सा ग्लू गन लगा दूँगी ताकि ये और भी अच्छा पक्का काम हो जाए, क्योंकि टैप का कोई भरोसा नहीं रहता, खुल भी जाए, इसलिए मैंने यहाँ पे ये थोड़ी थोड़ी ग्लू गन टच कर दी है। ग्लू गन टच करने के बाद में हम आपके पास जो भी अवेलेबल हों फ्लावर्स वगैरह, आप उस फ्लावर्स के द्वारा इसको और डेकोरेट कर सकते हैं। तो मेरे पास ये रेड कलर के फ्लावर्स थे, तो जहाँ जहाँ मैंने ये जॉइंट लगाए हैं स्टोन चेन के, उस जगह पे मैं इन फ्लावर्स को लगा के और इस आर्च को पूरा डेकोरेट कर दूँगी। ये देखिए, ब्यूटीफुल सी ट्रे हमारी बन के तैयार होने वाली है। आप इसको ring ceremony के लिए और आरती की थाल के लिए या फिर किसी भी ऐसे फंक्शन के लिए welcome tray भी यूज़ कर सकते हैं। जो भी आपका मन करे आप इस ट्रे से उसका यूज़ कर सकते हैं। ring ceremony के लिए, आरती की थाल के लिए, welcome tray, as your wish, जिस तरह से आप यूज़ करना चाहें वैसे आप इसे कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे ये सारे फ्लावर्स लगा दिए हैं और ये हमारी ट्रे बनकर लगभग लगभग तो तैयार ही है और ये देखने में बहुत सुंदर लग रही है और बनाने में तो बहुत ही ज़्यादा इजी है। वैसे मैं आपको सारी जो मटेरियल बनाना सिखाती हूँ वो वेस्ट मटेरियल से बनाना सिखाती हूँ, लेकिन आज मैंने आपको इस तरह से ये बनाना इसलिए सिखाया है क्योंकि मेरे पास ये सारा मटेरियल था अवेलेबल, तो मैंने आपको ये रेडीमेड मटेरियल से बनाना सिखाया है। अगर आपको मेरे ये वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ मेरी वीडियोस को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें, साथ में शेयर, शेयर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं, ताकि मैं अपने आगे के और भी वीडियोस आपके साथ शेयर कर सकूं, अपने आगे आइडियाज़ आपके साथ शेयर कर सकूं।
और मैंने यहाँ पे ये थोड़े से फ्लावर्स के बाद में ये जो पराग हैं, पिप्स हैं जो रहते हैं मार्केट में डेकोरेटिव आइटम्स, तो मैंने थोड़े से लिए हैं और ये ग्रीन कलर के हैं तो मैंने यहाँ पे ये बीच बीच में स्टिक कर दिए हैं। मैंने यहाँ पे ग्रीन और रेड इसलिए यूज़ किया है क्योंकि इसके जो पपेट्स हैं, पपेट्स में जो कलर मैंने यूज़ किए हैं वो पपेट्स येलो, ग्रीन और रेड है, तो इसीलिए मैंने आर्च येलो कलर का बनाया है और रेड कलर के फ्लावर्स लगाए हैं और ग्रीन कलर का उसमें मिक्स करके थोड़ा सा ये कॉम्बिनेशन दिया है पिप्स लगा के, तो मुझे अच्छा लग रहा था, इसलिए मैंने इसी कॉम्बिनेशन के साथ पूरी ट्रे बना के तैयार की है। अब एक एक फ्लावर मैं नीचे के साइड में भी लगाने का सोच रही हूँ, तो चलो लगा के देखते हैं कि वो कैसा लगेगा लगाने के बाद। ये देखिए मैंने यहाँ पे एक एक फ्लावर्स लगा रही हूँ। ये यहाँ पे एक एक फ्लावर्स लगाने के बाद में ये अच्छा दिख रहा है, तो मैं सोच रही हूँ कि इस साइड भी एक फ्लावर्स और लगा दें तो ये और भी खूबसूरत दिखेगा। और ये हमारी ring ceremony tray बनकर बिल्कुल तैयार है, एकदम रेडी है। अगर आपको पसंद आ रहे हैं मेरे वीडियोस तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएँ। आपके कमेंट से मुझे पता चलता है कि हाँ ये चीज़ मेरी अच्छी लगी है आप लोगों को, और मैं आगे के और आइडियाज़ आपके साथ शेयर करती रहूँगी। Thank you.